Hello everyone, welcome back to home science with Charlie. तो आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Home science with charlie में। तो मैंने कल आप लोग को बोला था कि आज सुबह वीडियो नहीं हो पाएगी, तो क्योंकि मैं थोड़ा सा बिजी थी, तो इस वजह, इस वजह से हम लोग ये वीडियो शाम को मतलब डिस्कस कर रहे हैं। वैसे तो आ, हम लोग की जिस तरह से कंसिस्टेंसी बनी हुई थी उसके हिसाब से सुबह ही कर लेना चाहिए था, बट सुबह नहीं हो पाया। तो अभी तक हम लोगों ने जितनी भी क्लासेस करी हैं आपकी कॉटन, लिनन, सिल्क, वूल और आपके क्या बोलते हैं रेयॉन, ये सभी जितने भी मैं आपको बता दूं, जितने भी नोट्स हम लोगों ने डिस्कस किए हैं, ये आपके सभी Home science में जितने भी एग्जाम होते हैं आपके TGT, LT, GIC या असिस्टेंट प्रोफेसर या आपका नेट, ये सभी के लिए नोट्स हैं। ऐसा नहीं कि कोई ये सिर्फ एलटी और या फिर TGT या PGT के लिए है, सभी है, समझ लीजिए सभी एग्जाम के लिए हेल्पफुल है। क्योंकि मैंने आपको बोला ना कि एक दो तीन कई किताबों से जो निकाल निकाल के वो चीज़ें करी गई हैं, ठीक है। तो चलिए इस वजह से आप लोग उसको नोट कर सकते हैं, बार बार एक दो बार वीडियो देख करके रिवाइज़ कर सकते हैं, अपना बढ़िया से याद कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। और एक चीज़ और, आज है नवमी, तो आप लोगों को नवमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। सेलिब्रेट कर ली होगी आप लोगों ने और अभी भी सेलिब्रेट कर ही रहे होंगे। मेला वगैरह घूम आइए अगर आसपास आपके कहीं मेला वगैरह लगता हो तो मज़ा आएगा थोड़ा। <clears throat> बाकी ठीक है। और क्या कहते हैं, चलिए तो बढ़ते हैं अपने डिस्कशन की तरफ फटाफट। एक चीज़ है देखिए आपके लिए कि दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक वे जो गौरवमय अतीत का बयान करते रहते हैं, दूसरे वे जो बेहतर भविष्य के निर्माण पर ध्यान लगाए रहते हैं। आपको क्या करना है, अगर अभी तुरंत जैसे ही आपने ये लाइन सुनी, अगर इस वक्त आपका दिमाग या अभी भी इसके पहले भी आप अपने बारे में या अपने कुछ और ऐसी चीज़ों के बारे में आप सोच रहे हो जो, जो मतलब कुछ प्रोडक्टिव नहीं है, तो वहाँ से ध्यान हटा करके अपने भविष्य पे और अपने वर्तमान पे ध्यान लाइए, ठीक है। और उस पर अपना ध्यान लगाइए, उस पर अपनी एनर्जी लगाइए, ताकि आप जो करना चाहते हैं कुछ बेहतर आप कर सकें, जो कर, करना चाह रहे हैं उसकी दिशा में आगे भी बढ़ सकें, और अगर नहीं भी कर रहे हैं तो करने के लिए सोच सकें और करने के लिए अपना कदम आगे बढ़ा सकें, ठीक है। ऐसे लोगों के साथ कम टाइम व्यतीत करिए जो आपका, अ, पिछली बातें सोच करके या कुछ ऐसी बातें सोचने पर या डिस्कस करने के पे आपको मजबूर करें कि हाँ जो टाइम अच्छा नहीं था, ठीक है। तो कोशिश करिए कि पॉजिटिव रहिए और उस उन उन्हीं समय को, उन्हीं पलों को याद करिए कि जो आपको थोड़ा सा खुशी दे सकें, आपको, आपको और बेहतर, बेहतर बना सकें, ठीक है। तो चलिए अब आज का ज्ञान इतना ही, आते हैं फटाफट। सबसे पहले देखिए क्या है, जो आपका नायलॉन होता है या जितने भी आपके आज मतलब हम लोग सिंथेटिक फाइबर के बारे में पढ़ेंगे। अब यहाँ से हमारा सिंथेटिक फाइबर शुरू हो रहा है। सिंथेटिक फाइबर का मतलब क्या है, जो आपके केमिकल्स के, ठीक है, केमिकल के थ्रू जो भी रेशे बनाए जाते हैं, इनको हम लोग ताप सुनम्य रेशे पॉलीमर रसायन से बनते हैं। कहने का मतलब ये जो रेशे होते हैं आपके वो किससे बनते हैं, ताप, मतलब कि ये ताप सुनम्य होते हैं और ये पॉलीमर रसायन से बनता है आपका जो नायलॉन है। बाकी और भी जितने आपके सिंथेटिक फाइबर हैं आगे हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। इसके बाद है नायलॉन को हम लोग जादुई रेशा भी कहते हैं, यानी कि मैजिक फाइबर। इसको आर्टिफिशियल फाइबर भी कहते हैं, आर्टिफिशियल कहेंगे ही। आर्टिफिशियल फाइबर का मतलब क्या है, जिसमें कोई भी नेचुरल सब्सटेंस ना हो, ठीक है। जो भी ये बनाया जा रहा है वो किससे बनाया, केमिकल के थ्रू बनाया जा रहा है, ठीक है। इसमें आपका कोई कपास, कोई आपका लिनन या कोई बांस की लुगदी या कागज़, है ना, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है, सिर्फ ये केमिकल से बनाया जा रहा है। इस वजह से हम लोग इसको कृत्रिम रेशा कहते हैं।
कपास, लिनन, वूल और आपका सिल्क, ये सब हम नेचुरल फाइबर इसको क्यों कह रहे थे? क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ नेचुरल था, प्राकृतिक था कुछ ना कुछ, ठीक है। तो चलिए इसके बाद इसको सुगम जीवन रेशा यानी कि ईजी लाइफ फाइबर्स भी कहते हैं, क्योंकि ये बहुत ईजी टू, मतलब बहुत आप आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत नहीं है, इस वजह से इसको सुगम जीवन रेशा भी कहते हैं। अब आपके जितने भी नायलॉन, सॉरी, आपके जितने भी सिंथेटिक फाइबर हैं वो क्या है, नायलॉन, पॉलिएस्टर, एक्रिलॉन, डेक्रॉन, ऑर्लॉन, ठीक है, टेरिलीन, ये सभी है। एक, इसके बाद आपका एसीटेट, ये सारी चीज़ें हैं। इसको हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। बट आज हम किसके बारे में पढ़ा है, नायलॉन के बारे में। और ये जो आपने पढ़ा ये सब कुछ आपका, ये सब आपका नायलॉन के बारे में ही था। किसके बारे में था? नायलॉन के बारे में। नायलॉन को ही हम लोग जादुई रेशा भी कहते हैं, कृत्रिम रेशा भी कहते हैं, सुगम जीवन रेशा भी कहते हैं। फिर नेक्स्ट है, नायलॉन का आविष्कार कैसे हुआ? नायलॉन का आविष्कार हुआ आपके E I DuPont Nemours and company के वैज्ञानिक थे। ये कंपनी का नाम है, ठीक है, क्या है, कंपनी का नाम है। और यहाँ के वैज्ञानिक थे डॉक्टर वेलेस एच कैरोथर्स। इन्होंने मतलब <clears throat> इनको इनको पॉलीमराइजेशन बहुत पसंद था, मतलब कई न कुछ कुछ चीज़ों को करके ये आपस में पॉलीमराइज करते रहते थे चीज़ों को। तो वो करके इनको ऐसा पता चला कि यदि पॉलीमर को पिघलाया जाए तो वह अस्पष्ट व भारी रॉल के रूप में दिखते हैं, जिसे एक लंबे रेसे के रूप में खींचा जा सकता है। भाई ये पॉलीमर को पिघलाया करते थे तो इनको ये चीज़ पता चली कि ये क्या है, एक भारी रॉल के रूप में दिखते हैं, जिससे एक लंबे रेशे के रूप में इनको खींच करके एक रेशा बनाया जा सकता है। फिर नेक्स्ट, इसके बाद फिर क्या हुआ, 1935 में आपके हेक्सामिथाइलिन डायमीन और एडिपिक एसिड रेशा बनाया गया और इसमें कार्बन के छः छः अणु विद्यमान थे। मतलब कि आपके हेक्सामिथाइलिन के सिक्स अणु थे और एडिपिक एसिड के आपके मतलब सिक्स अणु थे उसमें, छः छः अणु, इसलिए छः छः बोला जा रहा है इसको, ठीक है। इसलिए इनके मिश्रण से जो पॉलीमर बना उसे पॉलीमर सिक्स सिक्स कहा गया। इसको नायलॉन सिक्स सिक्स भी कहते हैं। जब अभी इस, इसका जब नाम अभी नायलॉन पड़ेगा तब इसको हम लोग नायलॉन सिक्स सिक्स बोलने लग जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आसानी से समझना है, इसमें भी सिक्स सिक्स मतलब छः अणु थे और इसके भी छः अणु थे, ठीक है। तो इस वजह से इन दोनों के मिश्रण से जो पॉलीमर बना उसको हम लोग पॉलीमर सिक्स सिक्स बोले, क्योंकि इसमें भी सिक्स अणु है और इसमें भी सिक्स अणु है। इसके बाद फिर क्या है, नायलॉन संगठन में, संगठन में मतलब जो इसका स्ट्रक्चर होता है प्रोटीन के समान होता है, अतः इस रेशे में कई विशेषताएं रेशम और ऊन के समान होती हैं। ये जस्ट आपके जानने के लिए है, लेकिन ये बिल्कुल रेशम और प्रोटीन, अरे रेशम और ऊन के बिल्कुल समान नहीं होता, बट हाँ कुछ कुछ करेक्टरिस्टिक्स ऐसी होती हैं, मिलती हैं। वो क्यों मिलती हैं? क्योंकि इनका जो स्ट्रक्चर है वो सेम है, मतलब इनका कंपाउंड कुछ कुछ मैच करता है। फिर है इस प्रकार, इस प्रकार <clears throat> प्रारंभ में जो नायलॉन बना उसे नायलॉन सिक्स सिक्स नाम दिया गया। अभी मैंने आपको बताया क्यों दिया गया, क्योंकि हेक्सामिथाइलिन डायमीन और एडिपिक एसिड के छः छः अणु थे। इसके बाद उन्नीस सौ अड़तीस में इसका नाम बदल कर क्या रख दिया गया, नायलॉन रख दिया गया। पहले नायलॉन सिक्स सिक्स रखा गया, फिर बाद में नायलॉन रख दिया गया।
अच्छा, अब नायलॉन का निर्माण कैसे होता है? तो इसकी देखिए कुछ न कुछ सामग्री होती है जिससे हम बनाते हैं। जैसे नाइट्रोसेलुलोज बना था तो क्या था उसमें, कपास की लुगदियाँ, सॉरी हाँ भाई कपास की मतलब पट्टियाँ थीं, तो वो उसका एक था, एक कंपाउंड था उसका। तो उसी तरीके से अब नायलॉन का जब निर्माण हो रहा है, इसमें कोई नेचुरल चीज़ नहीं रहेगी। तो इसमें क्या क्या रहेगा देखिए, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन को, ठीक है, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन को एक निश्चित एवं नियंत्रित अनुपात एवं संगठनात्मक व्यवस्था में मिलाया जाता है। अब इसको मिलाने के बाद क्या होगा कि नायलॉन निर्माण के लिए पहले के टाइम में क्या होता था, अब इसको आप ये जान लीजिए, ये जो आपको लिखा गया है, ठीक है, ये जो लिखा गया है इसको बस आपको समझना है। अब एक्चुअल में कैसे निर्माण होगा वो हम देखेंगे कि नायलॉन निर्माण के लिए पहले कोलतार, पेट्रोलियम व अन्य कच्ची सामग्री से हेक्सामिथाइलिन डाइअमीन तथा एडिपिक एसिड नामक रसायन का निर्माण किया जाता है। कहने का मतलब जो कोलतार है, पेट्रोलियम है और ये सब जो कच्ची सामग्रियां इनको जब मिलाया जाता है तो हेक्सामिथाइलिन डायमीन और एडिपिक एसिड नामक नामक रसायन बन जाता है, रसायन का निर्माण हो जाता है जब इसको मिलाया जाता है। तो फिर फिर क्या होगा आपका, नायलॉन के निर्माण हेतु, अब दोबारा से वही चीज़ कि नायलॉन के निर्माण हेतु कोयला, हवा, पानी, पेट्रोलियम के अवशेष से दो पदार्थ बनते हैं। जो चीज़ वहाँ लिखी वही चीज़ यहाँ पे लिखी, सिर्फ लैंग्वेज अलग है। तो क्या होता है, जब इन चीज़ों को आप मिलाएंगे तो इनके अवशिष्ट से, मतलब इनके पॉलीमराइज करने से या इनके मिक्स होने से क्या दो पदार्थ बनेंगे, और कौन से दो पदार्थ बनेंगे, हेक्सामिथाइलिन डायमीन और एडिपिक एसिड। ये दो रासायनिक पदार्थ, ये दोनों चीज़ बनेंगे। कहने का मतलब है कि जब आप क्या करेंगे, जब आप यहाँ पर कोयला हो गया आपका, देखिए कोयला, हवा और पेट्रोलियम, चलिए पी फॉर पेट्रोलियम हो गया, ठीक है। इनको जब हम लोग क्या करेंगे, इनको जब हम पूरा मिक्स करेंगे, आप ऐसे समझ लीजिए मिक्स का ये सिंबल है, जब आप इनको मिक्स करेंगे, ठीक है, इनको एक एक तरीके से इनका आप कह सकते हो इनको मिलाएंगे, ठीक है, इनके मिलाने के बाद क्या बनेगा, ये दो पदार्थ बनेंगे, हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन और एडिपिक एसिड, ये दोनों रासायनिक पदार्थ बन जाएंगे आपके। अब इनके बाद क्या होगा, जब हेक्सामिथाइलिन डायमीन बन जाएगा और एडिपिक एसिड बन जाएगा, तो इनके जब ये दोनों रासायनिक पदार्थ बन गए, अब इन दोनों के इन इस इसके और इसके संयोग से क्या बन जाएगा, नायलॉन सॉल्ट तैयार हो जाता है। अब इसी नायलॉन सॉल्ट को क्या किया जाता है, ऑटोक्लेव कैटल होती है, उसमें डाल करके क्या करते हैं, बहुत हाई टेम्परेचर पे उसको गर्म किया जाता है। गर्म करने के बाद क्या होता है, गर्म करने से इसके छोटे छोटे अणु आपस में जुड़कर बड़ा पॉलीमर बनाते हैं और इसे linear super sorry linear super polymer कहते हैं। और ये जो गर्म करने से छोटे छोटे अणु आपस में जुड़ते हैं, इसको कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन भी कहा जाता है, क्योंकि क्या हो रहा है, कई सारे अणु क्या हो आपस में मिल करके पॉलीमराइज हो रहे हैं, इसलिए इसको कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन भी कहते हैं और इसे लीनियर सुपर पॉलीमर भी कहा जाता है। अब जब लीनियर सुपर पॉलीमर बन जाएगा तो इस पॉलीमर को क्या किया जाता है, कास्टिक व्हील पर फैलाकर, कास्टिक व्हील एक यंत्र है आप कह सकते हो, उस पर फैलाकर क्या किया जाता है, ये जो आपका घोल है, ठीक है, जो आपका लीनियर सुपर पॉलीमर बन गया है, उसको फैलाकर पट्टी का आकार देकर जमा दिया जाता है। पट्टी आप समझ रहे हैं ना, मान लीजिए इस तरीके से करके ऐसे इसको पूरा पट्टी जैसा ऐसे बना करके इसको जमा दिया गया। ये आपका नायलॉन पट्टी तैयार हो गई। इसको हम लोग नायलॉन रिबन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नायलॉन रिबन, ठीक है। इस तरीके से पट्टी बना दी जाती है। जब इस पर मतलब वही कास्टिंग व्हील जो है उस पर इसको फैला दिया जाएगा। फैलाने के बाद क्या होगा, जिससे नायलॉन रिबन प्राप्त होता है। जब ये इस तरीके की पट्टी बन गई है तो अब इसको हम लोग रिबन ही कहेंगे। एक सेकेंड, बहुत इसमें मैंने गंदा गंदा कर दिया है, अभी आप इतना ही देखो। हम्म, तो ये हो गया, ये आपकी नायलॉन रिबन तैयार हो गया या नायलॉन पट्टी बन गई। अब जब ये रिबन प्राप्त हो जाता है तो इसको आपने तुरंत तुरंत रिबन जमाया है, इसके ऊपर ठंडा पानी डाला जाता है। ये जो है आपका, इसके ऊपर ठंडा पानी डाला जाएगा और इसको क्या किया गया, इसको पूरा जमा दिया जाए ताकि ये पूरी अच्छी तरीके से जम जाए। अब जमने के बाद क्या करते हैं, जब ये जम जाएगा तो जमे हुए रिबन को क्या करते हैं, छोटे टुकड़ों में काट लिया जाता है, जिसे हम लोग मतलब चिप्स कहते हैं या फिर फ्लैक्स बना मतलब कहते हैं इसको। छोटे ये जो सॉरी ये जो पट्टी बनी आपकी, ये जो पट्टी बनी, इस पट्टी को एक सेकंड में पट्टी बना के दिखा दूँ आपको अच्छे से। इस पट्टी को इस तरीके से ऐसे ऐसे छोटे टुकड़ों में काट लिया जाता है, ठीक है। तो इसको हम लोग या तो चिप्स बोलते हैं या फिर फ्लैक्स बोलते हैं। अब <clears throat> अब जब ये जो पट्टी थी आपकी, इस पट्टी को टुकड़ों में ऐसे ऐसे काट लिया गया। इसके बाद काटने के बाद फिर क्या किया जाता है, फिर से इसको पिघलाया जाता है। फिर से पिघलाया जाता है, तब ये, ये आपको एक गाढ़ा घोल प्राप्त हो जाता है। क्या प्राप्त हो जाता है? गाढ़ा घोल प्राप्त होता है। और फिर इसी गाढ़े घोल को क्या करते हैं, स्पिनरेट में डाला जाता है और उससे रेशा प्राप्त किया जाता है। इसके बाद रेशों की बटाई करी जाती है, फिर ऐंठन दी जाती है और धागा बना लिया जाता है। तो I hope ये समझ में आया होगा आप लोगों को। एक बार फिर से अभी हम लोग लास्ट में जो है डिस्कस कर लेंगे अच्छे से, ठीक है। एक सेकेंड। तो ये सब हम लोगों ने पूरा एक बार आपने देख लिया, ठीक है। एक बार फिर से चलिए रिवाइज कर लेते हैं, कह सकते हो आप लोग। ये देखिए क्या करते हैं, कोयला, हवा, पानी, पेट्रोलियम के को मिलाते हैं, उनके मिलाने से क्या बनता है, हेक्सामिथाइलिन और डायमीन और एडिपिक एसिड बनता है। अब हेक्सामिथाइलिन, डायमीन, डायमीन और एडिपिक एसिड के बनने के बाद क्या हो, जब ये दोनों चीज़ें बन जाती हैं तो इनके ही कॉम्बिनेशन से आपका नायलॉन सॉल्ट बन जाता है। अब नायलॉन सॉल्ट को क्या करते हैं, ऑटोक्लेव केटल होती है उसमें गर्म करते हैं बहुत हाई टेम्परेचर पे। गर्म करने से क्या होता है कि छोटे-छोटे, जो छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं वो आपस में जुड़ जाते हैं, जुड़ करके एक बड़ा पॉलीमर बनाते हैं जिसे हम लोग लीनियर सुपर पॉलीमर कहते हैं। और ये जो आप गर्म करने पर छोटे-छोटे अणु आपस में पॉलीमराइज होते हैं, इसको हम लोग कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन के नाम से जानते हैं। अब जब ये पूरा लीनियर सुपर पॉलीमर बन जाता है आपस में पॉलीमराइज होने के बाद, तो इसके कास्टिंग व्हील एक आपकी मतलब व्हील जैसा होता है, उस पर क्या किया जाता है, इसको पूरा लीनियर पॉलीमर को फैला करके एक पट्टी का आकार दे करके जमा दिया जाता है। अब इस पट्टी को हम लोग क्या बोलते हैं, नायलॉन रिबन। <clears throat> नायलॉन रिबन को क्या करते हैं फिर, जब ये नायलॉन रिबन बन गया है इस पट्टी पट्टी के आकार का, तो इस पर हम लोग ठंडा पानी गिराते हैं, जिससे क्या करता है, अच्छे से जम जाता है। जमने के बाद इसको क्या किया जाता है, फिर से इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर नायलॉन चिप्स या फ्लैक्स बनाते हैं। मतलब कि ऐसे मान लीजिए इस तरह की इस पट्टी है, इसको ऐसे ऐसे काट के छोटा छोटा प्राप्त कर लेते हैं। फिर इसको पिघलाया जाता है, पिघलाने के बाद स्पिनरेट में डाल करके रेशा प्राप्त कर लिया जाता है। एक जगह यहाँ पर पूरा देखिए लिखा हुआ है, आपको समझ में आ जाएगा I hope. ये एक सेकेंड, हम्म यहाँ से आपको मैं ऐसे बता देती हूँ। हम्म ये देख सकते हैं आप, अरे सॉरी, हम्म ये देखिए क्या है सबसे पहले आपका हेक्सामिथाइलिन डायमीन और एडिपिक अम्ल। जब आपने कोयला और पेट्रोलियम, कोलतार ये सारी चीज़ें मिलाई तो क्या प्राप्त हुआ हमें, हेक्सामिथाइलिन, डायमीन और एडिपिक एसिड। इनके मिलने से क्या प्राप्त हुआ हमें, नायलॉन सॉल्ट प्राप्त हुआ। अब नायलॉन सॉल्ट को हमने क्या किया, ऑटोक्लेव में खूब गर्म किया। गर्म करने के बाद हमें क्या प्राप्त हुआ, लीनियर सुपर पॉलीमर, ठीक है। और ये जो गर्म करने की प्रक्रिया थी, नायलॉन सॉल्ट को अच्छे से हम लोगों ने ऑटोक्लेव में गर्म किया, उसको कंडेंसेशन सॉरी कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन बोलते हैं। अच्छा, इसके बाद अब ऑटोक्लेव में गर्म करने के बाद जो आपका सीनियर सुपर पॉलीमर प्राप्त हुआ, अब उसको क्या करेंगे हम लोग, कास्टिक चक्का जो था आपका, उस चक्के पे पूरा इसको फैला देते हैं, जो अच्छे से फैला देते हैं, किसके फॉर्म में, पट्टी के फॉर्म में फैला देते हैं, जिससे हमें क्या प्राप्त होता है, नायलॉन रिबन प्राप्त होता है। अब नायलॉन रिबन को क्या करेंगे, फिर इसके ऊपर ठंडा पानी गिराएंगे, जिससे रिबन क्या होता है, अच्छी तरीके से जम जाएगा। जमने के बाद फिर क्या करेंगे, जो जमा हुआ रिबन है उसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं, जिसको हम लोग नायलॉन फ्लैक्स बोलते हैं या फिर नायलॉन के चिप्स बोलते हैं। अब ये फ्लैक्स और या फिर चिप्स को क्या करेंगे, दोबारा से हम लोग इसको मेल्ट करते हैं। मेल्ट करने के बाद हमें एक गाढ़ा घोल प्राप्त होता है और इसको हम लोग स्पिनरेट के छिद्रों में डालते हैं और हमें क्या होता है, बहुत अच्छा हमें एक रेशा प्राप्त हो जाता है। आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जिससे खाली आपको मेन आपको देखिए यही याद करना है, ये क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट है। एक सेकेंड में इसको बंद कर दूँ। हाँ, ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट है, तो इसको आपको अच्छे से याद रखना है। क्या करना है इसको, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। <clears throat> इसको एग्जाम में आपसे ही पूछ सकते हैं बस कि नायलॉन जो है किससे बनता है। ज़्यादातर इतना याद करने की जरूरत ही नहीं है, बस आपसे सिर्फ इतना पूछेगा, यही सॉरी आपको बस ये याद रखना है, यही इतना याद रखना है, ठीक है। ये जो आपका बस यही दो की नायलॉन किसके किसके कॉम्बिनेशन से बनता है। तो चलिए बिना समय किए हुए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब देखिए कुछ इसकी विशेषताएं क्या है। नायलॉन के धागे को मूल लंबाई से सात से आठ गुना ज़्यादा लंबा खींचा जा सकता है, जिसमें क्या होता है, ये सूक्ष्म चिकना मजबूत व <coughs> लचीला नायलॉन धागा प्राप्त होता है। <coughs> सॉरी सॉरी बहुत डिस्टर्ब हो गया। <coughs> ये जो धागा हमने प्राप्त किया है अभी स्पिनरेट के छिद्रों से जो निकला है, उसको फिर क्या किया जाता है, सात से आठ गुना उसको खींचा जाता है और उसको खींचने से सूक्ष्म चिकना मजबूत व लचीला नायलॉन धागा प्राप्त होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपका टर्म है, नायलॉन की जो धागे की मजबूती होती है वो क्यों होती है, हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण, ये आपको याद रखना है। अच्छा, कुछ कुछ और टर्म्स बातें हैं। यात्रा के दौरान नायलॉन के वस्त्र पहनना सबसे अच्छा माना जाता है, ये आपसे UGC NET में मैचिंग के क्वेश्चन में पूछ लेता है, ठीक है, कि यात्रा के दौरान वस्त्र, तो आप नायलॉन से मैच करते हैं। फिर नेक्स्ट है, नायलॉन की जो बारीकी होती है उसका मूल्यांकन डेनियर से किया जाता है। बारह डेनियर का जो धागा होता है वो सबसे मजबूत माना जाता है नायलॉन का धागा। इसके बाद जब नायलॉन का धागा जो बनाया जाता है इसमें बहुत चमक होती है, तो चमक को कम करने के लिए डीलस्टरिंग की जो है परिसज्जा की जाती है, चमक को कम करने वाली परिसज्जा, ठीक है। तो इसमें टिटेनियम ऑक्साइड और बोरियम सल्फेट जिंक ऑक्साइड का उपयोग किया जाता है, जिससे नायलॉन की चमक को थोड़ा सा कम किया जा सके, ओके। फिर नेक्स्ट है, नायलॉन आपका ज़्यादा अवशोषक नहीं होता है। इस दोष को हटाने के लिए इस पर नाइ-, मतलब नायलॉन पर नायलो, सॉरी नायलॉइजिंग प्रक्रिया की जाती है आपकी, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब हम लोग थोड़ा सा नायलॉन तंतुओं के प्रकार पढ़ लेते हैं, फटाफट देख लेते हैं, बहुत ज़्यादा मतलब ज़्यादा नहीं खींचेंगे। देखिए क्या है मोनोफिलामेंट मतलब एक रेशीय धागा, जो आपका एक रेशा हो ऐसे, ठीक है, एक रेशा। इससे क्या होता है, इससे इकहरे धागे बनते हैं, बिना बटे हुए होजरी के वस्त्र बनाए जाते हैं। ये जो इकहरे धागे होते हैं वो क्या होते हैं, इकहरे होते हैं और बिना बटे हुए होते हैं, और उससे आपके होजरी वाले कपड़े बनाए जाते हैं, एक धागा ऐसे मोनोफिलामेंट। फिर आपका बहुरेशीय यानी कि मल्टीफिलामेंट धागा, तो इसमें क्या होता है, कई रेशों को आपस में बटकर ऐठन दी जाती है, बनाई जाती है। कई फिलामेंट का मतलब देखिए ऐसे, मान लीजिए एक ये बना, फिर इसी के ऊपर एक और, फिर इसी के ऊपर एक और, तो ये आपका मल्टी फिलामेंट धागा हो गया, ठीक है। फिर इन सबको आपस में क्या करें, इन तीनों जैसे देखिए तीन चार हो गया, मतलब तीन कलर का हो गया। अब इसको आपस में ऐठन दे देंगे और इसको अच्छे से बटाई कर देंगे इस पर, तो फिर तो ये एक ही धागा बन जाएगा ना, लेकिन रहेगा तीन चार, बट एक ही में मिक्स करके इसको एक धागा बना देंगे। इससे क्या जो वस्त्र बनते हैं वो कैसे मजबूत होते हैं, इसे नाइट गाउन सॉरी नाइट गाउन वगैरह इससे बनाया जाता है। अब है स्पन धागे, तो स्पन धागे का मतलब क्या होता है, छोटे रेशे, छोटे रेशे आपके जो होते हैं। तो नायलॉन में तो छोटे रेशे नहीं होते, लेकिन होता क्या है इसमें, इनमें जो है लंबे रेशों को काट दिया जाता है, छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके उनको अच्छे से काटा जाता है और खींच करके स्पन यार्न से जो है कपड़े बनाए जाते हैं। और ये भी मजबूत होते हैं, प्रत्यास्थता थोड़ी होती है और घर्षण के प्रति प्रतिरोधी होते हैं, मतलब कितना भी घिस विस के पहनो आप तो वो चलेगा, आराम से चलेगा। तो स्पन का मतलब जहाँ पर भी स्पन या स्टेपल, स्टेपल लिखा रहे तो उसका मतलब तो आप समझ ही गए हैं कि छोटा छोटा रेशा। फिर हमारा नेक्स्ट है टेक्सचर धागे। टेक्सचर धागे क्या होते हैं, धागों की सतह पर छोटे या बड़े लूप बने होते हैं, इसको आप सजावटी वाला धागा आप कह सकते हैं, ठीक है। तो इन पे क्या होगा, छोटे बड़े लूप, मतलब कि ऐसे ऐसे लूप होते हैं ना, मान लीजिए धागा है, फिर इधर लूप बना है, फिर इधर ऐसे लगा है, ऐसे लगा है, ऐसे लगा, ठीक है। तो इससे तौलिया, शॉल, कंबल, रुमाल, ये सब चीज़ें आपकी बनाई जाती हैं। इसके बाद आपका है दूसरा स्टिच धागे, ठीक है। स्टिच धागे क्या होते हैं, विशेष प्रक्रिया का प्रयोग करके धागों को घुंघराला बना दिया जाता है, बस इतना याद रखना है। ये सब आपके नेट में पूछे गए हुए पॉइंट्स हैं कि स्टिच धागे क्या हैं, टेक्सचर धागे क्या हैं, स्पन यार्न क्या है, ठीक है, तो याद रखना है आपने। अब हम लोग पढ़ लेते हैं फटाफट नायलॉन की विशेषताएं, जल्दी जल्दी खत्म करते हैं। इसकी देखिए पहले क्या है, भौतिक विशेषताएं आपकी। तो भौतिक विशेषताएं क्या है, इन, इसका संगठन क्या है, का, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, ठीक है। नाइट्रोजन की वजह से ही हम लोग बोल रहे थे कि प्रोटीन और रेशे से मैच करता हुआ रेशा है। मजबूती क्या है, सबसे मजबूत धागा इसको माना जाता है। पुराने टाइम में <clears throat> जो पैरासूट होता था वो नायलॉन के धागे से ही बनाया जाता था, ऐसा बोलते हैं, और आजकल तो फिर बहुत सारे धागे आ गए हैं। माइक्रोस्कोपिक रचना इसकी कैसी है कि क्षैतिज काट में ये गोल चित्तीदार दिखाई देते हैं, मतलब कि क्रॉस सेक्शनल में। तो चित्तीदार का मतलब ऐसे रहता है, इस तरीके के थोड़ा सा ऐसे ऐसे चित्ती चित्ती टाइप के दिखाई देते हैं, ठीक है। अच्छे से बना नहीं पा रही हूँ। चमक इसमें बहुत अधिक होती है, तो चमक को कम करने के लिए हम लोग टिटेनियम ऑक्साइड का परिसज्जा करता है, जिसको हम लोग डीलस्टरिंग बोलते हैं। फिर है प्रतिस्कंदता व प्रत्यास्थता अच्छी होती है, बिल्कुल सही बात है, काफ़ी लचीला और काफ़ी कितना भी दबाव कुछ भी करो, इसीलिए इस पर इतनी अधिक इसमें प्रत्यास्थता और प्रतिस्कंदता होती है, कभी भी इस पर प्रेस करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। अवशोषकता इनमें अच्छी नहीं होती है। तनाव सामर्थ्य उत्तम होता है। तनाव सामर्थ्य का मतलब टेंसाइल स्ट्रेंथ, मतलब मजबूती एक तरीके से। मजबूती तो बहुत होती है, अभी मैंने आपको बताया कि पैरासूट के पैरासूट वगैरह पहले नायलॉन के धागे से ही बनाया जाता था। सिकन प्रतिरोधी बिल्कुल नहीं सिकुड़ते हैं, कभी प्रेस करने की जरूरत नहीं पड़ती। उष्मा का कुचालक है, गर्मी में अगर आप पहनेंगे तो काफ़ी गर्म करता है, ठीक है। फिर भी टी शर्ट वगैरह, और क्योंकि पहनने में बहुत कंफर्टेबल होते हैं ना, आप कैसे भी सो जाइए, कैसे भी किसी भी पोस्चर में लेट जाइए, कुछ भी करिए, इसीलिए जितने भी स्पोर्ट्स वाले होते हैं उनको नायलॉन की ही टी शर्ट, लोअर्स ये सब सब लोग पहनते हैं। जिम वगैरह जो भी जो लोग करते हैं, जिमनास्ट वगैरह होते हैं, वो लोग भी नायलॉन के ही आ, मतलब कपड़े प्रेफर करते हैं, क्योंकि वो बहुत ही लचीले होते हैं। <clears throat> अगर आपकी बॉडी से बिल्कुल वो लगे हुए हैं बिल्कुल, तब भी आप जिस मोड में चाहें और जिस पोस्चर में चाहें बैठ सकते हैं, खेल सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। घर्षण के कारण स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी चार्ज उत्पन्न होता है, ठीक है। घर्षण के कारण जो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी चार्ज होता है वो उत्पन्न होता है। इसको कम करने के लिए उस पर जो है थोड़ी फिनिशिंग वगैरह करी जाती है। फिर है कीड़े और फफूंद का प्रभाव इस पर नहीं पड़ता है, ठीक। इसके बाद ताप का प्रभाव, कम ताप पर भी ये मतलब कम ताप पे ही ये पिघल जाते हैं, कभी प्रेस नहीं करना पड़ता। अगर आप ये कम से कम <clears throat> चार सौ से या चार मतलब तीन से चार सौ डिग्री फ़ारेनहाइट तक अगर आप ले गए तो ये तुरंत पिघल जाएंगे। और बाकी तो रेशे जो आपके हैं वो और भी ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे आप ले जाइए तब जाके पिघलते हैं। इसमें होता क्या है, देखिए ये एक टर्म आप अच्छे से समझ लीजिए, समझने के लिए मैंने बस डाला है। नायलॉन क्या है, पॉलीएमाइड पॉलीमर होते हैं जिसमें कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन व नाइट्रोजन सुनियोजित और सुनियंत्रित तरीके से रासायनिक यौगिक का संबंध समूह रहता है। ये आपको एक डिफिनेशन आप समझ लीजिए नायलॉन की, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है। अब अच्छा सॉरी, यहाँ पर ये फिर से हो गया है, इसको तो छोड़ दीजिए, अभी हम लोगों ने पढ़ा। अब रासायनिक विशेषताएं आ जाती हैं इसकी। देखिए तीव्र अम्ल का इस पर जो है बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, ओके। फिर क्षार का प्रभाव नहीं पड़ता है। रंगों के प्रति इसमें सादृश्यता अच्छी होती है। और इसके ब्लीच के लिए क्या यूज़ करते हैं आप, हाइड्रोजन पेरोक्साइड। और दाग धब्बे अगर पड़ गए हैं तो उनको छुड़ाने के लिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड का यूज़ आप कर सकते हैं। तो अच्छा, अब है कुछ नायलॉन के तंतुओं से जो वस्त्रों का निर्माण किया जाता है उनको क्या कहा जाता है, ये भी एग्जाम में पूछा गया है आपसे, इसलिए मैंने डाला है। देखिए सबसे पहला पहले टाइप का वस्त्र है आपका फर्स्ट तरीके का कि शत प्रतिशत सॉरी शत प्रतिशत नायलॉन के वस्त्र, मतलब ऐसा वस्त्र जो हंड्रेड परसेंट नायलॉन के फाइबर से बना हुआ हो, ठीक है। तो देखिए लिखा है हंड्रेड परसेंट नायलॉन तंतुओं का प्रयोग किया जाता है, अन्य किसी प्रकार के रेशों का लेस मात्र भी प्रयोग नहीं करते, उसको शत प्रतिशत नायलॉन वस्त्र कहते हैं। और ऐसे वस्त्र कैसे होते हैं, मजबूत होते हैं, हल्के होते हैं, टिकाऊ होते हैं और स्थिर आकृति के होते हैं। एक चीज़ मुझे याद आ गई, कल एक बच्चे ने पूछा था, मतलब कमेंट किया था कि टैटिंग क्या है। तो टैटिंग मैं आपको बता दूं, ये आपके एक ब्रेडिंग का प्रकार है। ब्रेडिंग का मतलब होता है कि रेशों को आपस में गूंथ करके जो चीज़ें बनाई जाती हैं, कुछ कुछ सजावटी लेस हैं, कुछ यार डोरियाँ हैं, इस तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। तो जो ब्रेडिंग होती है <clears throat> लेस उससे आपके बनाए जाते हैं। तो टैटिंग एक प्रकार का लेस होता है। लेस आप साड़ियों पे या कपड़ों पे मतलब सुंदरता बढ़ाने के लिए, सजावटी प्रभाव उत्पन्न करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो आपका ब्रेडिंग क्या है, रेशों को आपस में गूंथ करके जो प्रभाव उत्पन्न किया जाए वो आपका ब्रेडिंग है। और ब्रेडिंग और आपका टैटिंग क्या है, एक टाइप ऑफ ब्रेडिंग है, ठीक है। और टैटिंग आपका, सॉरी, मतलब वही ब्रेडिंग के ही थ्रू जो है आपका लेस बनाया जाता है, और टैटिंग क्या है, एक लेस है, ठीक है। तो आते हैं अब आज के पॉइंट पर। अभी मुझे तुरंत याद आया इसलिए मैंने बता दिया, नहीं तो मैं बाद में भूल जाती। फिर आपके देखिए, तो एक वस्त्र हो गया आपका शत प्रतिशत नायलॉन के वस्त्र। फिर आपका मिक्सचर वस्त्र। मिक्सचर से आप समझ ही रहे होंगे कि मिक्स करके इसमें क्या होता है, एक धागा, जैसे मान लीजिए ताना बाना होता है तो ताने का जो एक धागा होता है वो नायलॉन का रहेगा, पर जो बाने का धागा रहेगा वो दूसरे, दूसरा फाइबर रहेगा, जैसे मान लीजिए ऊन रहेगा। फिर ऐसा भी हो सकता है कि एक ताना नायलॉन का हो, दूसरा बाना आपका कॉटन का हो, इस तरीके से, मतलब ताने का धागा नायलॉन रहेगा और बाने वाला धागा कुछ और रहेगा, इस तरीके का होता है। एक चीज़ और याद आ गई कल की वीडियो में, कल मैंने वार्प को जो है आपके बाना बोल दिया था, बट वार्प मतलब ताना ही होता है, ठीक है। वार्प इज़ ताना एंड वेफ्ट इज़ बाना। जल्दी जल्दी में बहुत निकल जाता है और मेरी ये बुरी आदत है कि मैं बहुत फास्ट बोल, बोलती हूँ। अब इसको, इसको पे मैं काम करती हूँ बट फिर से वो मेरा हो जाता है, क्या करूँ मैं, ये समझ लीजिए जेनेटिक है, इसको मैं नहीं बदल सकती हूँ, और आपको पता है जेनेटिक चीज़ें नहीं बदलती हैं। फिर, फिर भी ये थोड़ा सा इन्वायरमेंटल भी है, मैं इसको काम करती हूँ इस पर, जब याद आ जाता है तो धीरे बोलने लगती हूँ। फिलहाल आते हैं दूसरे चीज़ पे, संयोजित वस्त्र। आपके संयोजित वस्त्र में क्या होता है, इसमें भिन्न भिन्न रेशों को अलग अलग बट कर धागे के रूप में तैयार किया जाता है। मतलब आपने एक धागा जो है अच्छे से इसको बटाई कर दी, ये वाला धागा इसको भी अच्छे से बटाई कर दी, इसको भी कर, तीन रेशों को आपने अलग अलग बटाई कर दी। फिर क्या होगा, अब इन तीनों को बटने के बाद आपने तैयार रेशों को एक साथ बट कर प्लाई का रूप दे दिया जाता है। ओके, अब इन तीनों को एक साथ आप मिक्स करो और सबको एक साथ ही बट करके एक धागा तैयार करते हो तो उसको प्लाई धागा बोलते हैं। ओके, और इससे क्या बनता है, जैसे एक आपका नायलॉन है और सूती रेशा है या नायलॉन है, सॉरी नायलॉन है या रेयॉन है, इन लो-, इन दोनों को मिक्स करके जो जो वस्त्र बनाया जाएगा उसको हम लोग संयोजित वस्त्र बोलेंगे, क्योंकि ये दो रेशों के कॉम्बिनेशन से बन रहा है। ओके, फिर आपका प्रबलन के रूप में, प्रबलन का मतलब यह है कि एक मजबूती के रूप में भी का नायलॉन का जो नायलॉन तंतुओं से बना हुआ जो वस्त्र होता है उनको भी यूज़ किया जाता है। तो इसमें देखिए क्या होता है, इस प्रकार के वस्त्रों में प्रमुखतः किसी अन्य वर्ग के रेशे का प्रयोग किया जाता है। कहने का मतलब मान लीजिए मान लीजिए कोई रेयॉन का वस्त्र बनाया गया, ओके, लेकिन उसमें मजबूती के लिए कुछ ऐसे उस उस वस्त्र के कुछ ऐसे पार्ट रहेंगे, कुछ ऐसा हिस्सा रहेगा जहाँ पर नायलॉन के धागे का इस्तेमाल कर दिया जाएगा, सिर्फ क्या करने के लिए, मजबूती देने के लिए, क्योंकि नायलॉन का धागा सबसे मजबूत होता है। तो देखिए नायलॉन के धागे को कहीं कहीं केवल मजबूती प्रदान करने के लिए लगाया जाता है, जैसे कोहनी। अब आपका जैसे क्या होता है, अगर जो भी कपड़ा है उसकी जो स्लीव्स होती है तो एल्बो के पास जो हिस्सा आता है वो बार बार हम रखते हैं, तो वहाँ पर कपड़ा घिस जाने का डर होता है, इस वजह से वहाँ पर यूज़ किया जा सकता है। एड़ी जो आपके सॉक्स होते हैं तो जो आपकी आपकी एड़ी होती है उस पर भी बहुत ज़्यादा फोर्स पड़ता है, तो वहाँ के लिए भी कर दिया जाता है। या फिर ऐसे कपड़ों में भी कर दिया जाता है जहाँ पर बहुत अधिक खिंचाव और तनाव की मतलब संभावना हो, तो ऐसे जगह पर नायलॉन के फाइबर का भी यूज़ कर लिया जाता है। तो ऐसे हम लोग प्रबलन के रूप में भी नायलॉन का यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद फटाफट कुछ क्वेश्चन है और उस पर जिस पे निशान ऑलरेडी लगा हुआ है तो मैं इसको ज़्यादा पढ़ूंगी नहीं।
फटाफट आपको बस बताऊंगी ताकि आपको दिख जाए। नायलॉन के रेशों पर तीव्र और तीव्र और <clears throat> गर्म अम्ल का क्या प्रभाव पड़ता है? रेशे बेचारे निर्बल हो जाते हैं। अभी हम लोगों ने पढ़ा तीव्र और गर्म अम्ल अगर आप डालेंगे तो रेशा खराब हो जाएगा। नायलॉन की सर्वप्रथम खोज कहाँ हुई थी? अमेरिका में हुई थी, वो जो कंपनी थी आपकी ई आई ड्यूपॉन्ट। फिर है नायलॉन के धागे का व्यास निर्भर करता है, व्यास यानी कि उसका डायमीटर। तो डायमीटर क्या होता है? उस कच्ची सामग्री पर, स्पिनरेट के छिद्रों के व्यास पर, खींचने की प्रक्रिया पर। बात सही है, आपने स्पिनरेट के छिद्रों से मान लीजिए निकाला, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा अगर आप खींचेंगे तो बहुत पतला धागा बन जाएगा, अगर आपने कम खींचा तो मोटा भी बन जाएगा। तो इसमें जो तीनों चीज़ें हैं, तीनों चीज़ें आपकी जिम्मेदार हैं कि नायलॉन के, जो नायलॉन के धागे का जो डायमीटर होगा वो किस पे निर्भर, सब पे निर्भर करेगा, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट है, शुद्ध नायलॉन के धागे से निर्मित वस्त्र क्या कहलाते हैं? अभी हम लोगों ने पढ़ा शत प्रतिशत नायलॉन के वस्त्र। फिर है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, नायलॉन के धागों को खींचकर लंबाई में बढ़ाकर विशेष प्रक्रिया द्वारा घुंघराले बनाए जाते हैं, ये धागे कहलाते हैं। कटा हुआ धागा, अच्छा देखिए लगा है निशान, स्ट्रेच धागे हम लोगों ने अभी पढ़ा था। फिर नेक्स्ट है, नायलॉन के अनुप्रस्थ काट को सूक्ष्मदर्शी से देखने पर गोल, छोटे और चित्तीदार दिखाई देते हैं। फिर नेक्स्ट है, नायलॉन के धागे की सतह पर छोटे बड़े लूप अथवा रोए उठाए जाते हैं, इस धागे को क्या कहते हैं? तो टेक्सचर धागा कहते हैं, हम लोगों ने अभी पढ़ा। फिर है, हीट सेट द्वारा नायलॉन के वस्त्र में सिकन प्रतिरोधकता उत्पन्न किया जाता है। क्या किया जाता है? सिकन प्रतिरोधकता उत्पन्न किया जाता है हीट सेटिंग के द्वारा। फिर नेक्स्ट है, नायलॉन का धागा अत्यधिक मजबूत होता है, इसकी मजबूती का कारण क्या है? तो क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड एवं अणु के मजबूती के कारण ये मजबूत धागा होता है। फिर नेक्स्ट है हमारा, नायलॉन के धागे की सतह पर छोटे बड़े लूप, अच्छा ये दोबारा से रिपीट हो गया, सॉरी। फिर नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या है आपका, सर्वप्रथम नायलॉन के रेशे का निर्माण किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? आपके ये doctor Wallace and sorry doctor Wallace H Carothers के द्वारा। नेक्स्ट है, ताप सुनम्य रेशे पॉलीमर रसायन से निर्मित होते हैं, इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें बोला जाता है कृत्रिम रेशा। आज से हम लोग सभी आर्टिफिशियल फाइबर पढ़ रहे हैं ना, तो इस वजह से मैंने आपको क्या बताया था, ये सभी आपके ताप सुनम्य रेशे होते हैं। क्या होते हैं? ताप सुनम्य रेशा, ओके, थर्मोप्लास्टिक सॉरी थर्मोप्लास्टिक फाइबर जिसको बोलते हैं हम लोग। अब है जादुई रेशे की संज्ञा किसको दी गई है? नायलॉन को दी गई है। फिर है नायलॉन के धागे की बारीकी का मूल्यांकन किया जाता है, तो किसमें किया जाता है? डेनियर में किया जाता है। और कितने डेनियर का धागा सबसे मजबूत माना जाता है, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है उसको। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही, अब हम लोग मिलेंगे दूसरी वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए और बढ़िया से मेला वेला घूम कर आइए। और आप देखने के लिए thank you. और जाइए सभी को हैप्पी हैप्पी नवमी, कल है दशमी, तो दशहरा की भी ढेर सारी शुभकामनाएं। हो सकता है कल भी वीडियो ना आ पाए, क्योंकि अभी देखिए अभी मैं इसको अपलोड कर रही हूँ, फिर से मैं पीपीटी तैयार करूँगी, तो सुबह हो सकता ना आ पाए, बट इवनिंग में ज़रूर आएगी, ठीक है। और मान लो ना आ पाई तो कल हम लोग छुट्टी भी कर सकते हैं, क्योंकि कल तो पूरा हर जगह हॉलीडे रहेगा, तो एक दिन की छुट्टी तो बनती है भाई। और शॉर्ट्स बाकी मिलेंगे, ठीक है, शॉर्ट्स मैं बना दूँगी क्योंकि उसमें बढ़िया रहता है। तो चलिए <clears throat> अब आप सभी लोगों को हैप्पी दशहरा, मिलेंगे हम लोग दूसरी वीडियो में, ठीक है। क्या लिख रही हूँ, उर्दू उर्दू लिखा रहा है बिल्कुल, कोई बात नहीं। तो चलिए सब लोग ध्यान रखिए, bye bye, take care, good night. अब दूसरा वीडियो करेंगे हम लोग, इसके बाद पॉलिस्टर पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए बाय बाय, ध्यान ध्यान रखिए, ध्यान रखिए।